Very good morning students. अभी के लेक्चर में हम लोग जो टॉपिक जो देखने वाले हैं उस टॉपिक का नाम है Find and Replace. यदि मैं आपके सिलेबस पे थोड़ा सा नज़र डालूं तो आपका जो सिलेबस है वो ये है। आ, हमने पिछले लेक्चर में देखा था क्लिप आर्ट के बारे में, ये पूरा क्लिप आर्ट से रिलेटेड टॉपिक था। अगला जो एक टॉपिक है Find and Replace, तो इस वीडियो में हम लोग उसी को अभी कवर करने वाले हैं। तो देखिए होता क्या है Find and Replace. यदि मैं यदि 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 मैं देखिए पहला चीज़ तो यही ऑप्शन होता कहाँ पर है Find and Replace. तो आपके पास ये होम मेनू है, होम मेनू, ठीक है। और होम मेनू का जो मेनू रिबन है या हम होम टैब का जो मेनू रिबन है वहाँ पर आपको ये ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा Find और Replace करके। तो चलिए ये कुछ पैराग्राफ है मेरे सामने और मुझे इसमें आ, कुछ चीज़ को Find करना, जैसे एक मॉडम नामक एक शब्द है, है ना, वो कहाँ कहाँ पर लिखा है। अब हो सकता था ये हज़ारों लाइंस लिखे हों यहाँ पर, तो मुझे उस पर्टिकुलर शब्द को इस पैराग्राफ में मुझे सर्च करना है। तो सिंपली मैं यहाँ पर आप देख सकते हैं होम मेनू, होम मेनू में Find का ऑप्शन है, मैं इसे क्लिक करूँ, मुझे क्या Find करना है भाई, मॉडेम। क्या Find करना है, मॉडेम। तो Find नेक्स्ट करूँ, ये देखिए आपको वो शब्द यहाँ पर मिल गया है। फिर मैं Find नेक्स्ट करूँगा तो वो शब्द यहाँ पर मिल गया है। Find नेक्स्ट करूँगा तो ये शब्द मुझे यहाँ पर मिल गया है। तो ग्रे कलर की पट्टी आ जा रही है। Find नेक्स्ट करूँगा तो मुझे वो कहाँ कहाँ पर वो शब्द इस पैराग्राफ में है वो मैं Find कर सकता हूँ Find ऑप्शन से। और उसी में ही एक ऑप्शन है Replace का ऑप्शन है, ठीक है। क्लोज कर देता हूँ। ये मॉडेम है, मैंने कर्सर यहाँ लाया, Find, मैं Replace, Replace में आता हूँ, Replace करता हूँ। तो वो जो मॉडम नामक शब्द है, जहाँ जहाँ पर मॉडम है उसको मैं सपोज़ मॉडम के जगह में मैं आ, मैं कोई शब्द ले लेता हूँ, सपोज़ रूटर, है ना, या मैं कुछ और कंप्यू कंप्यूटर कर देता हूँ, कंप्यूटर। तो देखिए मैं क्या करना चाह रहा हूँ, तो जहाँ जहाँ पर मॉडम नामक शब्द है वहाँ वहाँ मैं कंप्यूटर नामक शब्द को रखना चाहता हूँ, मतलब मॉडम शब्द को रिप्लेस करना चाह रहा हूँ कंप्यूटर शब्द से। तो चलिए मैं Find नेक्स्ट करता हूँ, तो वो देखिए ग्रे कलर की पट्टी यहाँ पर आ गई है, है ना, वो मॉडम नामक शब्द मैं रिप्लेस करूँ तो देखिए इस मॉडम शब्द के जगह में कंप्यूटर आ गया। फिर मैं Find नेक्स्ट करूँ, देख सकते हैं फिर से वो ग्रे कलर में वो शब्द सेलेक्ट हो गया है। Replace करूँगा तो ये मॉडम शब्द कंप्यूटर से रिप्लेस हो गया। फिर मैं नेक्स्ट करूं, आप देख सकते हैं जहां पर मॉडम लिखा हुआ है वो फिर से यहां पर हाईलाइट हो गया है, है ना, ग्रे कलर की पट्टी से। Replace करूं, ये भी कंप्यूटर से रिप्लेस हो गया। फिर मैं Find नेक्स्ट करूं, आप देख सकते हैं फिर से वो शब्द मुझे मिल गया है यहाँ पर, उसे मैं रिप्लेस करूं तो देख सकते हैं वो रिप्लेस हो गया है। आई बात समझ में? तो ये है रिप्लेस का ऑप्शन। Find में किसी वर्ड को हम सर्च करते हैं और रिप्लेस से क्या करते हैं, उस शब्द को find आउट करके हम उसे किसी पर्टिकुलर शब्द से रिप्लेस करते हैं। अब मैं क्या करना चाह रहा हूँ कि जहाँ जहाँ कंप्यूटर है, जहाँ जहाँ कंप्यूटर है वहाँ वहाँ मैं मॉडम रखना चाहता हूँ, वो भी एक ही बार में, ठीक है। तो मैं क्या करूँ, रिप्लेस ऑल को सेलेक्ट करूँ तो देख सकते हैं एक ही बार में जहाँ जहाँ कंप्यूटर शब्द थे वहाँ वहाँ पर ये मॉडम शब्द को रिप्लेस कर दिया गया। तो प्रैक्टिकली मैंने ये देखा, आप लोगों को बताया। यहाँ पर जो ऑप्शन हमें समझना है वो देख सकते हैं, होम मेनू है, है ना, होम मेनू का ये टैब है और उसी टैब में ये दो ऑप्शन है जिसे हमें आज समझना है, Find और रिप्लेस। तो इसकी थ्योरी मैं आपको कवर कर रहा हूँ, Find एंड रिप्लेस प्रैक्टिकली मैंने बता दिया होता क्या है। तो Find Option, Find Option का प्रयोग किसी विशेष शब्द अथवा शब्द श्रृंखला को खोजने के लिए किया जाता है। मतलब इस Find Option से आप सिर्फ एक ही शब्द को नहीं सर्च कर सकते हो, आप शब्दों के समूह को भी, उसी को शब्द श्रृंखला बोला जा रहा है, तो उसे हम find आउट कर सकते हैं, सर्च कर सकते हैं। इस विकल्प का प्रयोग करने के लिए एडिट मेनू के Find Option पर जाकर क्लिक करते हैं। सॉरी, ये होम मेनू है, ये गलती से यहाँ एडिट मेनू लिखा गया है। तो होम मेनू के Find Option पर जाकर क्लिक करते हैं, या इसका शॉर्टकट जो है कंट्रोल प्लस एफ है, जिससे मॉनिटर स्क्रीन पर Find नामक डायलॉग बॉक्स आ जाता है। ये जो डायलॉग बॉक्स है इसका नाम है Find. ये Find डायलॉग बॉक्स आ गया है और ये जो Find what के बगल में जो टेक्स्ट बॉक्स है उसमें आप जिस शब्द को Find करना है उसे लिखें और फिर Find नेक्स्ट को क्लिक करें, वो शब्द आपको मिलता जाएगा। इस डायलॉग बॉक्स में Find what के सामने बने बॉक्स में वह शब्द या शब्द श्रृंखला टाइप की जाती है जिसे हम Find कराना चाहते हैं या खोजना चाहते हैं। हमारे डॉक्यूमेंट में जिस जगह भी वर्ड लिखा होता है वहाँ पर कर्सर पहुँच जाता है और यदि वह हम अपने डॉक्यूमेंट में इस वर्ड को और भी खोजना चाहते हैं तो Find नेक्स्ट बटन पर क्लिक करें। तो यह find command, find option practical करके भी दिखाया। अब देखते हैं Replace Option क्या होता है। कई बार ऐसा होता है कि आपको ये पता चलता है कि आपने अपने डॉक्यूमेंट में किसी शब्द का गलत प्रयोग किया है या किसी व्यक्ति के नाम को ही गलत उच्चारण लिख दिया है, तो उसे रिप्लेस फीचर द्वारा बिना समय गंवाए ठीक कर सकते हैं। मतलब आपने कोई एक मैटर तैयार किया और उसमें आपने पाया कि स्पेलिंग तो मैंने हर जगह गलत लिख दिया है, तो उन शब्दों को आप क्या कर सकते हो, इस डायलॉग बॉक्स से इस ऑप्शन का प्रयोग करते हुए आप उसको सही स्पेल करते हुए, स्पेलिंग लिखते हुए उसे आप रिप्लेस कर सकते हो। तो चलिए समझते हैं सारे स्टेप्स को। सबसे पहले हमें होम टैब होम टैब के अंदर जाकर रिप्लेस कमांड को प्रेस करना है। ये रिप्लेस कमांड है, जैसे मैंने प्रैक्टिकल में बताया, इसका शॉर्टकट कंट्रोल एच है। फिर क्या करेंगे, इसके बाद एक find and replace dialog box खुल जाएगा, ये आएगा, मैंने भी आपको करके दिखाया, मॉडम लिखा और यहाँ पर रिप्लेस विद कंप्यूटर किया, तो मॉडम जहाँ जहाँ पर था वहाँ पर कंप्यूटर से रिप्लेस किया था। ये डायलॉग बॉक्स है, find and replace dialog box कहलाता है, वो आ जाएगा। फिर क्या करेंगे, find what वाले क्षेत्र में उस शब्द को जिसके कीवर्ड को डालें और जिसे आप खोज कर सही करना चाहते हो। तो कंप्यूटर है ना, यहाँ मॉडम के जगह मैंने अभी करके दिखाया था, तो यहाँ पर उस शब्द को लिखना है find what में जिसे खोजना है, और उस खोजे गए शब्द को जिससे रिप्लेस करना है उस शब्द को हम यहाँ पर लिखेंगे। जैसे मॉडम को मैंने ऊपर में लिखा था, उसे खोजना था और उसके जगह कंप्यूटर डालना था, तो रिप्लेस विथ वाले बॉक्स में मुझे उस शब्द को डालना है जिसे मुझे किसी शब्द को जिससे हटाना है। अब रिप्लेस विथ वाले क्षेत्र में है ना, रिप्लेस विथ वाले क्षेत्र में जैसे कि मान के चलो कम्प्यूटर करके हमने स्पेलिंग गलत लिख दिया है, वहाँ वहाँ पर कंप्यूटर अब सही करके मैं डालना चाह रहा हूँ, तो रिप्लेस विथ वाले है ना, रिप्लेस विथ वाले क्षेत्र में उस खोजे गए शब्द की जगह जो सही शब्द डालना है उसे लिखें, जो सही शब्द है उसको डालूंगा। स्पेलिंग गलत हो गया यार यहाँ पर, तो सही स्पेलिंग करके मैं यहाँ उसे लिख दूंगा। इसके बाद नीचे दिए दिख रहे ऑप्शन Find नेक्स्ट पर क्लिक करें, Find नेक्स्ट को क्लिक करूंगा। अब आपका MS Word या PowerPoint वो शब्द जहां भी मिले उसे खोजकर ग्रे रंग से हाईलाइट कर देगा, खोजेगा और उसे हाईलाइट कर देगा। फिर क्या करेंगे, आप आपको रिप्लेस पर क्लिक करते ही आपके द्वारा दिया गया नया शब्द पुराने खोजे गए शब्द की जगह ले लेगा। मतलब जैसे मैं रिप्लेस करूंगा तो जहाँ जहाँ पर ये कम्प्यूटर शब्द होगा वहाँ वो कंप्यूटर रख दिया जाएगा। तो ये तो था Find Option और Replace Option और उसके सारे ही स्टेप्स। तो आपको इसे बड़े अच्छे से समझना है, प्रैक्टिकल करना है और एग्ज़ाम करीब है तो उसके लिए बड़े अच्छे से नोट्स भी बनाना है। So thank you very much.